में आपका एक बार फिर स्वागत है। दोस्तों आज हम करने वाले हैं लुप्त पद। तो याद रखना दोस्तों, आज हम क्या करने वाले हैं, आ, लुप्त पद, लुप्त पद ज्ञात करने वाले हैं। लुप्त पद पे से दोस्तों काफ़ी संख्या में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चाहे वो आ, कोई स्टेट लेवल एग्ज़ाम हो या फिर एनटीपीसी, रेलवे एग्ज़ाम, बहुत सारे क्वेश्चन दोस्तों लुप्त पद पे से पूछे जाते हैं। तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं लुप्त पद। दोस्तों पहला क्वेश्चन है, आज देखेंगे दोस्तों हम इसमें किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, किस प्रकार के क्वेश्चन हमसे पूछे जाएंगे। जैसे हम क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, एक इजी सा क्वेश्चन लेते हैं, सेवन थ्री सेवन और यहाँ पर लेंगे इलेवन और फिफ्टीन, एक क्वेश्चन है, ठीक है। और इसमें आंसर दिए हैं, आपको ऑप्शन नहीं दिए जा रहे दोस्तों, आपको खुद आंसर इसमें बताना है। तो दोस्तों हम इसको किस प्रकार सॉल्व करेंगे, हमें सोचना है दोस्तों कि इसका आंसर क्या आ जाएगा। तो सबसे पहले इस प्रकार के क्वेश्चन को करने के लिए हम क्या देखते हैं दोस्तों, याद रखना मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगा। ये पहली क्लास है इसकी और इसमें लगातार तीन से चार क्लास आएंगी दोस्तों, तो वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों हमें सबसे पहले क्या करना पड़ता है, इनके मध्य संबंध देखना पड़ता है। क्या देखेंगे हम, इनके मध्य अंतर देखेंगे। तो इस वीडियो में अगर हम ध्यान से देखें तो इसके मध्य अंतर कितना कितने का आ रहा है दोस्तों, प्लस चार। अगर हम तीन में चार जोड़ देंगे तो सॉरी सात में चार जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा, ठीक है। तीन में चार जोड़ेंगे तो ग्यारह आ जाएगा, सॉरी सात आ जाएगा। और सात में चार जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, ग्यारह आ जाएगा। और अगर ग्यारह में हम चार जोड़ते हैं तो कितना आ जाएगा दोस्तों, पंद्रह आ जाएगा। इसी प्रकार हम पंद्रह में अगर चार जोड़ेंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा दोस्तों, उन्नीस आ जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों एक पूछा गया है, मैं आपको बता दूं कि ये क्वेश्चन आया हुआ क्वेश्चन है जो काफ़ी बार मैंने करवा भी करवा चुका हूँ। ये 2019 का क्वेश्चन आया है, शायद SSC में 2019 में पूछा गया है, ठीक है। 2019 का SSC का क्वेश्चन है ये। इस प्रकार से क्वेश्चन है, इतना इजी क्वेश्चन था कि आपको कुछ नहीं बताना था, सिर्फ अंतर देखना था और इसका आंसर ले आते। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन निकाल लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, एक क्वेश्चन है दोस्तों, वो कहता है यहाँ पर सिक्सटीन सोलह कॉमा पंद्रह कॉमा बारह कॉमा सात, इस प्रकार से क्वेश्चन है। बस यहाँ पर है लुप्त पद ज्ञात कीजिए या श्रृंखला को पूरा कीजिए या फिर लुप्त पद ज्ञात कीजिए, इस प्रकार से क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। और कुछ आपसे इस क्वेश्चन को पूछा पूछा जाएगा कि यहाँ पर क्या बन रही है दोस्तों, श्रृंखला बन रही है, क्योंकि यहाँ पर लुप्त पद नहीं है, क्योंकि ये सीरीज आगे तक जा रही है, इसलिए यहाँ पर क्या आ जाएगा, सीरीज मतलब एक श्रृंखला को ज्ञात कीजिए, इस क्वेश्चन आ जाएगा इस प्रकार से। तो दोस्तों इस पर हम आ, क्या देखें, सबसे पहले हम इसमें अंतर देखेंगे, ठीक है। हमें अगर अंतर समझ आता है तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, अंतर देखते हैं। यहाँ पर क्या दोस्तों हो रहा है, माइनस वन हो रहा है, ठीक है। अगर हम यहाँ से यहाँ तक का जाए तो कितना कितना माइनस हो रहा है दोस्तों, माइनस तीन हो रहा है, ठीक है। अगर हम यहाँ से यहाँ तक का जाएँ तो दोस्तों कितने, माइनस पाँच हो रहे हैं।
अब अगर माइनस पाँच हो रहे हैं तो एक सीरीज़ बन रही है। जब यहाँ पर एक सीरीज़ बन रही है, एक श्रृंखला चल रही है, तो यहाँ पर भी एक श्रृंखला चल चल रही होगी। तो यहाँ पर हम क्या देखेंगे, यहाँ पर पहले माइनस कितना हुआ, माइनस एक, और फिर माइनस तीन हुआ, फिर उसके पास माइनस पाँच हुआ, मतलब दो दो का अंतर आ रहा है। तो यहाँ पर अगर माइनस पाँच में हम दो जोड़ देंगे, अगर माइनस एक में दो जोड़ देंगे तो माइनस तीन हो जाएगा, माइनस तीन में दो और जोड़ देंगे तो माइनस पाँच आ जाएगा। अब इसमें माइनस पाँच में से हम क्या करेंगे, माइनस पाँच में हम दो जोड़ेंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा दोस्तों, माइनस पाँच माइनस सात, और इसमें से क्या आ जाएगा, माइनस मतलब सात में से सात जाएंगे तो यहाँ पर कितना बचना चाहिए दोस्तों, जीरो। आई होप दोस्तों आपको इस क्वेश्चन समझ आ गया होगा। यहाँ पर आंसर आ जाएगा जीरो। इस प्रकार से दोस्तों इस श्रृंखला का क्वेश्चन था जो लास्ट टाइम कर आ, आ, पहले इससे पहले क्वेश्चन करवाया था, वो भी एक श्रृंखला का क्वेश्चन है। तो हमें ध्यान देना है कि श्रृंखला के क्वेश्चन हम किस प्रकार कर सकते हैं। तो दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एक और श्रृंखला का क्वेश्चन ही देखते हैं दोस्तों कि हमें श्रृंखला के क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जाते हैं। एक और है दोस्तों क्वेश्चन ले लेते हैं, जैसे कि एक क्वेश्चन है फोर्टी थ्री, ठीक है, फोर्टी थ्री क्वेश्चन है, forty three, forty four, forty eight, यहाँ पर फोर्टी थ्री है, फोर्टी एट है, और नेक्स्ट जो है फिफ्टी एट ले लेते हैं और एक ले लेते हैं दोस्तों सेवेंटी थ्री। अब इसका जो श्रृंखला है हमें सीरीज़ निकालना है और हम किस प्रकार से इसको सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले देखेंगे हम इनमें जो देखते आते हैं दोस्तों, सीरीज अगर आप सॉल्व करना है, इस श्रृंखला आपको सॉल्व करना है, याद रखना है, यहाँ पर लिख लेना लिख लेना इस श्रृंखला है, और श्रृंखला को अगर आपको सॉल्व करना है तो श्रृंखला को सॉल्व करने के लिए आप सबसे पहले क्या कीजिए, इनके मध्य अंतर देखिए, ठीक है। अब यहाँ पर ये सीरीज किस, जो सीरीज आती है वो एक किसी ना किसी वेव में चल रही होगी, किसी ना किसी अंतर, या तो इनका अंतर या फिर इंटू, यहाँ पर कोई प्लस होगा या फिर इंटू होगा या वर्ग होगा या माइनस होगा या फिर स्क्वायर होगा, इस वेव में ये, ये चलेगी, ठीक है। या फिर क्यू के फॉर्म में चलेगी, क्यू का फॉर्म हो रहा होगा वहाँ पर क्यू हो रहा होगा, तो इस संबंध में इस, इस ये क्या होता है दोस्तों, सीरीज चलती है। अब हम यहाँ पर देखेंगे, सबसे पहले हम इसको निकालने के लिए क्या करेंगे दोस्तों, 43 और 48 में अंतर देखेंगे, ठीक है। यहाँ का यहाँ का अंतर देखेंगे, यहाँ का यहाँ का अंतर देखेंगे। तो 43 और 48 में अंतर क्या है दोस्तों, तो सबसे पहले देखेंगे 43 और 48 में अंतर। तो यहाँ पर आ रहा है दोस्तों अंतर पाँच का, और यहाँ पर कितने का आ रहा है दोस्तों अंतर, तो 40 और 8 और 58, 10 का अंतर आ रहा है। और यहाँ पर कितने का अंतर आता है, फोर्टी, फोर्टी एट और सेवेंटी थ्री में, तो यहाँ पर क्या क्या है दोस्तों, दस और यहाँ पर पंद्रह का अंतर आ रहा है, ठीक है। और यहाँ पे फोर्टी, फिफ्टी एट और सेवेंटी थ्री के मध्य कितने का आ रहा है, पंद्रह का अंतर है। अब हमारे पे देखो यहाँ पर समझ आ रहा है दोस्तों कि एक सीरीज़ बन रही है हमारी कि यहाँ से पाँच का, यहाँ से पाँच का, अगर पाँच में पाँच जोड़ेंगे तो दस और दस में पाँच जोड़ेंगे तो पंद्रह। और यहाँ पर भी हम क्या कर देंगे दोस्तों, ये सीरीज़ है, इसलिए हमने हमें क्या करना पड़ता है, एक ये वाली सीरीज़ देखना है, एक यहाँ की सीरीज़ देखना है, फिर एक यहाँ की सीरीज़ देखना है, ठीक है। हमें ये दोनों सीरीज़ देखनी है, एक ये वाली और एक ये वाली, और फिर उसके नीचे वाली। और नीचे वाली में हम देख सकते हैं कि पाँच पाँच प्लस ऐड हो रहा है, यहाँ पर पाँच, यहाँ पर पाँच। दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पर पाँच ऐड कर देंगे, मतलब पंद्रह में ऐड करेंगे तो इसके जो आगे वाली संख्या है पंद्रह में पाँच ऐड करेंगे तो यहाँ पर बीस आ जाएगा, और तिहत्तर में क्या करेंगे, बीस ऐड कर देंगे तो यहाँ पर ऐड करते हैं अगर तो कितना आ जाएगा दोस्तों, तीन और दो नौ, तो नाइन्टी थ्री इसका आंसर आ जाएगा। आई होप दोस्तों आपको समझ आ गया होगा। तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए दोस्तों, ये श्रृंखला के टॉपिक है और ये श्रृंखला की टेस्ट वीडियो है और कैसी लग रही है आपको इस श्रृंखला की वीडियो। एक और क्वेश्चन ले लेते हैं दोस्तों, इसमें आपको मैं आ, सारे श्रृंखला श्रृंखला के ही क्वेश्चन बताऊंगा जो लुप्त पद है उसी में, इसमें भी कह सकते हैं कि जो आगे वाला लुप्त पद है इसको भी ज्ञात कर सकते हैं, तो उसके उसका वीडियो मैं कल लेकर आऊँगा। एक सौ बावन, एक सौ अड़तालीस और नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ छप्पन और एक यहाँ पे ले लेते हैं एक सौ बावन, ठीक है। और यहाँ पर सीरीज चलाते हैं, इसको कट करके फिर से लिख लेते हैं एक सौ बावन और एक सौ अड़तालीस सीरीज़, ये सीरीज है दोस्तों। एक सौ छप्पन और एक क्वेश्चन और लेते हैं, यहाँ पर एक सौ बावन है, ठीक है। अब यहाँ पर ये सीरीज जा रही है और हमें इस सीरीज़ में ध्यान से देखना है कि इसका आंसर क्या आने वाला है। तो दोस्तों एक सौ बावन और एक सौ अड़तालीस के मध्य पहले देखेंगे अंतर क्या है, ठीक है। एक सौ अड़तालीस से एक सौ छप्पन के बीच जाने में क्या अंतर है, एक सौ छप्पन से एक सौ बावन के बीच जाने में क्या अंतर है, एक सौ बावन से फिर हम जाएंगे हमारे आंसर की ओर। अब देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो वहीं के वहीं घूम गया है। अब आपको इसमें करने में ज़्यादा कठिनाई होगी, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि ये दो हज़ार अठारह का group D का, रेलवे ग्रुप डी का क्वेश्चन है। मैं आपको बता दे जा रहा हूँ, एक रेलवे ग्रुप डी का क्वेश्चन है दोस्तों, और इसमें आपको निकालने में ज़्यादा समस्या आएगी क्योंकि आप यहाँ पर कंफ्यूज हो जाओगे कि यहाँ से एक सौ बावन, एक सौ अड़तालीस आप निकाल के वीडियो को पोस्ट करके निकाल के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। और यहाँ पर क्या है दोस्तों, एक सौ छप्पन और एक सौ बावन। अब एक सौ बावन हम यहाँ पर देख रहे हैं, एक सौ बावन यहाँ पर देख रहे हैं, कंफ्यूज हो जाएंगे क्योंकि एक सौ बावन से या ये तो घट रहा है, फिर यहाँ से ये बढ़ रहा है। तो सबसे पहले हमें देखना है इसका बीच के अंतर, तो एक सौ बावन से कितना घट रहा है दोस्तों, तो ये घट रहा है चार, ठीक है, चार माइनस हो रहा है। फिर हम फोर्टी एट और एक सौ छप्पन के बीच कितना आ रहा है दोस्तों, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि यहाँ पे ये आठ प्लस हो रहा है, ठीक है। कितना हो रहा है दोस्तों, आठ, यहाँ पर आठ प्लस हो रहा है। और फिर यहाँ पर कितना माइनस हो रहा है दोस्तों, फिर यहाँ पर चार माइनस हो रहा है। अब अगर यहाँ पे चार माइनस हो रहा है तो हम क्या करेंगे दोस्तों, सीरीज़ देखेंगे हम सबसे पहले। जो हमें सीरीज़ यहाँ पर दिख रही है दोस्तों, जो सीरीज़ दिख रही है देखो यहाँ पर चार प्लस चार माइनस हो रहा है, आठ प्लस हो रहा है, फिर चार माइनस हो रहा है। तो इसमें आगे जाएंगे, जब हम आगे देखेंगे तो आठ क्या होगा, ऐड हो जाएगा। तो अगर हम बावन में आठ ऐड कर देते हैं तो ये कितना हो जाएगा, तो दोस्तों ये हो जाता है एक सौ साठ। कितना आ जाएगा दोस्तों, ये एक सौ साठ आ जाएगा। और इस इस क्वेश्चन का आंसर कितना आ जाएगा दोस्तों, यही आ जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर, क्योंकि सीरीज़ पूछिए तो मतलब इस इसकी सीरीज़ कितनी आएगी, एक सौ साठ। अब एक सौ साठ में से क्या हो जाएगा, फिर आगे जो सीरीज़ आगे बढ़ेगी तो इसमें चार माइनस हो जाएगा, फिर आठ प्लस हो जाएगा। तो इस प्रकार की ये सीरीज़ आगे बढ़ती जाएगी। तो I hope दोस्तों हमें इस प्रकार से क्वेश्चन सोचना है और इस प्रकार से क्वेश्चन करना है। अगर हम इस प्रकार से क्वेश्चन सोच कर करते हैं तो हमें एग्ज़ाम में बड़े ही ईजी तरीके से समझ आ जाएगा। ये देखकर ही हम बता सकते हैं कि इसमें चार प्लस और चार आठ माइनस हो रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे सॉरी फोर माइनस और एट प्लस हो रहे हैं। तो इस प्रकार से हमको सीरीज क्वेश्चन पेपर में निकाल सकते हैं। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों इसी सीरीज का। तो दोस्तों क्वेश्चन है हमारे पास हंड्रेड, काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है, सौ, एक सौ पाँच, एक सौ ग्यारह, ठीक है, एक सौ अट्ठारह, एक सौ छब्बीस और यहाँ पर ये एक सौ छब्बीस है और यहाँ पर है एक सौ पैंतीस, ठीक है। राइट। तो दोस्तों यहाँ पर एक क्वेश्चन है, फिर से लिख लेते हैं दोस्तों थोड़ा सा। यहाँ पर लिखेंगे हंड्रेड, एक सौ पाँच, एक सौ ग्यारह, एक सौ अट्ठारह, एक सौ छब्बीस और एक सौ पच्चीस। अब हमें इस क्वेश्चन को देखना है दोस्तों, नेक्स्ट क्या आएगा। तो इस क्वेश्चन को देखने के लिए हम क्या देखेंगे दोस्तों, सबसे पहले क्या देखेंगे, अंतर देखते हैं। तो याद रखना, अगर आप श्रृंखला का क्वेश्चन कर रहे हो, अगर आपके पास यहाँ पर लुप्त अंक नहीं है, श्रृंखला ही है, अगर यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह लगा होगा होता तो हम यहाँ पर कुछ और तरीका भी आजमा लेते। अगर एक श्रृंखला से नहीं निकलता क्वेश्चन तो हम और को और कोई मतलब इस विधि से नहीं निकलता दोस्तों क्वेश्चन तो हम कुछ और मेथड अपना सकते हैं। लेकिन अगर हमारा सिंपल तरीका सिर्फ अंतर देखने से निकल रहा है तो हम इसी इसी टाइप से निकालेंगे। अंतर देखकर ही क्वेश्चन का हल करेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन स्पीड से हल हो जाते हैं दोस्तों। यहाँ पर देखो 100 है, यहाँ पर 105 है, यहाँ पर 111 है, 118, 126, 125 है। सबसे पहले चलेंगे यहाँ पर कितने का है, 5 का अंतर, ठीक है। तो यहाँ पर 5 है और यहाँ पर कितना है, 6 का, 6 और 5 11, और यहाँ पर कितना है दोस्तों 11, और यहाँ पर कितना है 7 का अंतर, ठीक है। और फिर यहाँ पर कितने कितने का अंतर आ रहा है दोस्तों, तो आप इसको कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके भी बता सकते हो दोस्तों। तो 118 यहाँ पर लिख लेते हैं, 118 और 126, और यहाँ पर कितना है दोस्तों 125, ठीक है। अब इनके मध्य अंतर देखना है हमें, तो यहाँ पर जैसे ही 7 अंतर आया तो यहाँ पर देखेंगे 118 और 126 कितने का अंतर आ जाएगा दोस्तों, तो ये 8 का अंतर आ रहा है। और यहाँ पर अब सबसे बड़ा जो दिक्कत यहाँ पर 35 है, यहाँ पे याद रखना दोस्तों 35 है, और यहाँ पर 126 और कितने का अंतर आ जाएगा, 9 का अंतर आ जाएगा। तो दोस्तों अगर यहाँ पर 9 का अंतर आ रहा है तो यहाँ पर जो नेक्स्ट है वो कितने का अंतर आ जाएगा अब, तो नेक्स्ट आ जाएगा दोस्तों 10 का अंतर। तो मतलब 135 और एक दस जोड़ देंगे तो कितने हो जाएंगे दोस्तों, 145। तो दोस्तों इसका आंसर क्या आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा 145, क्योंकि यहाँ तक तो 9 का अंतर आ रहा है, 9 का, 9 के बाद ये सीरीज चल रही है, देखो 5 6 7 8 9, तो यहाँ पर 10 लिखेंगे, ठीक है। 135 में अगर हम 10 जोड़ देंगे तो जो भी आ जाएगा वो आंसर आ जाएगा, तो 145 है वो आंसर आएगा। आई होप दोस्तों आपको कैसा लगा वीडियो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए दोस्तों। आज के लिए इतना ही दोस्तों, कुछ क्वेश्चन दे रहा हूँ वो आपको कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना है दोस्तों। तो दोस्तों आपको बताना है जो कल मैं करवा दूंगा दोस्तों, आपको बताना है 507 और 251, यहाँ पर टॉपिक है कि यहाँ पर है 59 और यहाँ का जो क्वेश्चन है वो है 27 और 11, ठीक है। ये आपको क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन है और ये आपको आंसर, इसका आंसर कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके बता रहा है दोस्तों। और कल जो श्रृंखला की सीरीज़ नेक्स्ट टॉप है श्रृंखला और लुप्त पद, तो इसमें मैंने श्रृंखला के आज बहुत सारे क्वेश्चन करवाए हैं। कल नेक्स्ट फिर मिलेंगे दोस्तों इसी टॉपिक के साथ। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you, thank you for the watch. अगर आप वीडियो पर नए हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।